Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Today in this session we are going to know all about the Mahajanpadas and how Mahajanpadas came into 6th century BCE. देखिए आज के लेक्चर में हमको पढ़ना है Mahajanpadas के बारे में। टोटल कितने Mahajanpadas रहे और उनमें सबसे पावरफुल महाजनपद कौन सा था, उसके पावरफुल होने का रीज़न क्या था और मगध के बारे में भी जानेंगे। तो इसके पहले मगध को जान, Mahajanpadas को जानने से पहले हमें सोसाइटी के जो प्रीवियस हायरार्की थे उनको जान लेते हैं। जैसे महाजनपद से पहले वैदिक एज में सोसाइटी कुछ इस टाइप से डिवाइडेड थी, जना और जनपदास में, जिसे आज के टाइम में हम ब्लॉक से कोरिलेट कर सकते हैं जना को, और डिस्ट्रिक्ट को, जनपद को कोरिलेट कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट से। देखिए डिस्ट्रिक्ट को आज भी हिंदी में जनपद के नाम से जाना जाता है और उसका एक अपग्रेड फॉर्म आया Mahajanpadas, जिसमें ये सारे डिस्ट्रिक्ट मिलकर क्या बन गए, महाजनपद के फॉर्म में। अब महाजनपद मिलके क्या बनेगा, किंगडम के फॉर्म में चेंज हो जाएगा आगे चलकर। फिलहाल अभी हमें महाजनपद के बारे में जानना है। तो महाजनपद आज के टाइम का हम क्या कर सकते हैं, स्टेट, यानी कि एक राज्य। तो राज्य को का मेंशन जो था कुछ लिटरेचर है एंशियंट में, उनमें इसका जिक्र मिलता है। जैसे कि अंगुत्तर निकाया एक बुद्धिस्ट लिटरेचर है जिसने मेंशन किया है अबाउट द 16 Mahajanpadas. उसी तरीके से भागवती सूत्र करके एक लिटरेचर है जैनों का, उन्होंने भी 16 Mahajanpadas के बारे में मेंशन किया है। यानी कि जो महाजनपद के बारे में सोर्सेस मिलते हैं वो इन दो बुद्ध लिटरेचर से मिलते हैं। एक अंगुत्तर निकाया जो कि बुद्धिस्ट लिटरेचर है और दूसरा है भागवती सूत्र जो कि जैन लिटरेचर है। अब नेक्स्ट देखते हैं कि दुनिया का पहला रिपब्लिक कौन सा था। हमारा देश क्या है, एक रिपब्लिकन कंट्री है, जिसका मतलब होता है कि यहाँ पे जो हेड होगा, हमारे कंट्री का हेड कौन है, नॉमिनल हेड कौन है, प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट हमारे यहाँ क्या है, इलेक्टेड फॉर्म में पाए जाते हैं, क्योंकि वो हेरिडिटरी सिस्टम यहाँ पे फॉलो नहीं होता है। तो दुनिया का पहला रिपब्लिक कौन सा था, लिच्छवी ऑफ वैशाली। वैशाली का लिच्छवी जो आज के टाइम का वैशाली आप ले सकते हो, यानी बिहार वाला एरिया, उस वहाँ पे था एक लिच्छवी सा राज्य। वहाँ का वो राज्य किस टाइप का राज्य था, रिपब्लिकन राज्य था, यानी कि दुनिया का पहला रिपब्लिक कौन सा था, लिच्छवी। सेकंड आता है कि Magadha among 16 Mahajanpadas was most powerful. देखिए 16 Mahajanpadas के बारे में मैंने आपको बोला कि मेंशन मिला है बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर में। तो 16 Mahajanpadas में जो सबसे पावरफुल Mahajanpadas था वो रहा मगध। मगध को पावरफुल होने के कारण क्या थे, यानी कि उसके काजेस क्या थे, उसके काजेस कुछ इस तरीके से थे।
पहला था कि location in a rich fertile trap, यानी कि जो उसका भूमि था वो फर्टाइल था, यानी उर्वरक था, उसमें उपज ज़्यादा होती थी, इसलिए भी वो क्या था, पावरफुल था। क्योंकि जाहिर सी बात है कि जिस राज्य में, अ, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ज़्यादा होगा उसका इकॉनमी भी अच्छा होगा। दूसरा है extensive use of iron from Jharkhand iron mines. देखिए उसका जो लोकेशन था वो आयरन माइन के पास था जो कि झारखंड में है, झारखंड के करीब था मगध। तो बिहार में है ना, बिहार में मगध क्या था आज के टाइम का बिहार आप ले लो, तो झारखंड माइन उसके पास था, इस वजह से वो लोग आयरन का यूज करते थे। आयरन की यूज के होने की वजह से फॉरेस्ट कटिंग, एग्रीकल्चर कटिंग, हर एक चीज़ें प्रॉपर वो किया करते थे। थर्ड था monetisation of economy of Magadh. Magadh की जो इकॉनमी थी वो लेन देन किस टाइप में करती थी, अ, कैश के फॉर्म में करती थी, जिस कॉइन्स यूज करते थे वो सिल्वर और ब्रॉन्ज का, न कि बार्टर सिस्टम यूज किया करते थे। और भी जो राज्य थे सिक्सटीन Mahajanpadas में वो कहीं ना कहीं बार्टर सिस्टम का यूज करते थे, इस वजह से उतने पावरफुल नहीं थे। बट मगध में क्या था, मोनेटाइजेशन सिस्टम था, इस वजह से भी वो पावरफुल रहा। और चौथी चीज़ क्या थी उसके पावरफुल होने के पीछे, got services of some good kings. उसने कुछ अच्छे राज्यों, राजाओं का शासन पा-, पाता है, जैसे कि बिंबिसार, अजातशत्रु एंड महापद्म नंदा। ये कुछ पावरफुल जो है कि किंग थे जिनके इस गुड स्किल की वजह से ये राज्य और पावरफुल बन गया। और एक चीज़ था कि यहाँ पे एडिशनल बेनिफिट इनको मिलता है क्योंकि ये अपने आर्मी में एलिफेंट का यूज करते थे। एलिफेंट क्या होता है, बहुत लंबी बड़ी जो है जानवरों में क्या होता है, बहुत बड़ा होता है शरीर से, तो उस पे ये सवारी करके, अ, आक्रमण किया करते थे, तो इनका राज्य जो है बचा रहता था वॉर से। तो ये थे इनके पावरफुल होने के काजेस। मगध में जो पीरियड स्टार्ट रहता है डायनेस्टीज वाला, वो रहता है 544 बीसी से लेके 321 बीसी तक। ये एक अप्रॉक्सीमेट टाइम पीरियड होता है, कोई एग्जैक्ट टाइम पीरियड नहीं है। अ, जैसे हिस्टोरियन, अ, जो भी सोर्सेस पाते हैं उसको ट्रेस करने के अकॉर्डिंग एक टाइम पीरियड फिक्स किया उन्होंने। तो ये टाइम पीरियड क्या फिक्स किया गया है, 544 बीसी से 321 बीसी तक मगध में डायनेस्टीज चलता है। वो कौन-कौन से डायनेस्टीज रूल किए, एक, अ, डायनेस्टी रहा हर्यंक डायनेस्टी, दूसरा था शिशुनागा डायनेस्टी और थर्ड था पद्मनंदा डायनेस्टी। हर्यंका डायनेस्टी की स्थापना किया था बिंबिसार ने। बिंबिसार के बाद अजातशत्रु आते हैं, अजातशत्रु के बाद उदायन, उसके बाद शासक बनते हैं अनिरुद्ध, फिर नुंदका, और नागदर्शक, इतने जो है कि हर्यंका डायनेस्टी के रूलर रहते हैं। और नागदर्शक को डिफीट करके शिशुनागा, शिशुनागा जो है शिशुनागा डायनेस्टी की स्थापना कर देता है। और उसके बाद इसका नेक्स्ट शासक होता है कालाशोका। कालाशोका के बाद, अ, इस डायनेस्टी की ख़त्म हो जाती है, ये डायनेस्टी ख़त्म होती है, तो नेक्स्ट डायनेस्टी स्टार्ट होती है Mahapadma Nanda dynasty. Mahapadma dynasty, Mahapadma Nanda dynasty की स्थापना महापद्म नंदा ने किया। उसके बाद नेक्स्ट रूलर रहते हैं धनानंदा, और धनानंदा को डिफीट करने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य डायनेस्टी की स्थापना कर देते हैं। मौर्य एम्पायर की स्थापना होती है। किसके मदद से डिफीट करते हैं ये? अ, पाटलिपुत्र के मदद से करते हैं, जिसको, जिनको विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। तो ये था मगध में, अ, की तीनों डायनेस्टीज और उनके रूलर्स। अब आगे देखेंगे कि जो बिंबिसारा था हर्यंका डायनेस्टी का, वो मो-, मोस्ट पावरफुल रूलर था। और उसी, उसी के कोर्ट में एक फिजिशियन थे जीवक। जीवक किसके कोर्ट से रिलेटेड थे? बिंबिसारा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके लिए कि बिंबिसारा के कोर्ट से रिलेट करते थे जीवक, जो कि एक फिजिशियन थे। और जीवक जो थे वो कंटेम्पोरेरी थे लॉर्ड बुद्धा के। यानी कि कभी ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि who among the following are contemporary of Buddha and Bimbisara both. तो बुद्धा और बिंबिसारा के कंटेम्पोरेरियन थे फिजिशियन जीवक। नेक्स्ट है, बिंबिसारा ने सेंड किया था जीवक को to the Avanti king Pradyot Chandra Pradyota for medicinal service. Avanti के राजा थे चंद्र प्रद्योत, उनकी दवाई के लिए, उनकी जो है कि रोग बीमारी को दूर करने के लिए बिंबिसारा ने जीवक को अपने राज्य से उनके राज्य में उनकी इलाज के लिए भेजा था। नेक्स्ट है कि Pataliputra founded by the Udayin. ये क्वेश्चन बन सकता है कि पाटलिपुत्र जो है बिहार में है प्रेजेंट टाइम में, उसका फाउंडिंग कि-, किसने किया था? उदयन ने किया था। और बाद में ही shifted capital of Magadh empire from Rajgriha to the Pataliputra. पहले पाटलिपुत्र का उसने फाउंडिंग किया, उसके बाद उसने राजगृह से कैपिटल को हटा के कहाँ कर दिया? पाटलिपुत्र में कर दिया। नेक्स्ट है हाथी गुफा इंक्रिप्शन है एक। इंस्क्रिप्शन में तीन चीज़ें मेंशन मिलती हैं, ये इंपॉर्टेंट है हाथी गुफा इंक्रिप्शन। पहला है कि the inscription of Chedi dynasty king Kharavela. पहला इंस-, ये इंस्क्रिप्शन जो है चेदी डायनेस्टी के राजा खारवेल के द्वारा कराया गया है। और दूसरा engraving of canals in Kalinga. Kalinga आज के टाइम में उड़ीसा में है, by King Mahapadmananda. दूसरा क्या लिखा हुआ मिलता है कि कैनल्स यानी कि कैनल्स यानी नालियाँ जो होती है उसका इंग्रेविंग किया गया है कलिंगा के राजा महापद्मनंदा के द्वारा। ये दो चीज़ें मेंशन हुई। तीसरी क्या मेंशन है इसमें? Also show that Kharavela defeated the three state Chola, Cheras and the Pandyas. और तीसरी चीज़ इंक्रिप्टेड क्या मिलती है कि जो खारवेल के राजा हैं उन्होंने तीन स्टेट को हरा दिया, छोला, चेराज और पांड्या, जो कि साउथ में पड़ता है। अभी हम ब्रीफ में देखेंगे जो 16 Mahajanpadas थे और उनके कैपिटल के बारे में। देखिए 16 Mahajanpadas में पहला नाम हमेशा मगध का ही लिया जाता है। एज मैंने आपको पहले ही डिस्कस किया कि मगध जो था वो मोस्ट पावरफुल था और किन कारणों से पावरफुल था वो हमने डिस्कस कर लिया है। तो मगध का कैपिटल क्या था? गिरिव्रज या राजगृह था, जिसको बाद में में, अ, उदयन ने राजगृह से चेंज करके कहाँ कर दिया था? पाटलिपुत्र में। आज के टाइम में पटना और गया वाले डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा, जो कि बिहार, अ, स्टेट में पा-, पाया जाता है। सेकंड है कुरु। कुरु का कैपिटल था इंद्रप्रस्थ, आज के टाइम में मेरठ और दिल्ली वाला एरिया। थर्ड है पंचौल। पंचौल का कैपिटल है अहिछत्र एंड काम्पिल्य, जो कि प्रेजेंट टाइम में बरेली और बदायूं के पास मिलेगा। फोर्थ है सुरसेना, जो कि मथुरा में है, जहाँ पे कंस का वध हुआ था आज। और फोर्थ रहा वत्स। वत्स को कौशाम्बी, जो कि प्रेजेंट टाइम में इलाहाबाद और बांदा के पास है। कोसल राज्य है सिक्स, जिसका कैपिटल रहा साकेत और श्रावस्ती, आज के टाइम में यूपी का फैजाबाद। और सेवन्थ है मल्ला, जिसका कैपिटल था कुशीनगर एंड पावा, आज के टाइम का देवरिया डिस्ट्रिक्ट। एट्थ है काशी। काशी आज के टाइम का वाराणसी। नाइन्थ है अंगा। अंगा आज के का कैपिटल क्या है? चंपा, और प्रेजेंट टाइम में भागलपुर और मुंगेर वाला एरिया। टेंथ है वज्जी। वज्जी का कैपिटल था मिथिला, वैशाली एंड जनकपुर, जो कि नेपाल में है। इलेवेंथ है छेदी। छेदी का कैपिटल था सुक्तिमती एंड कोट्टीवती। ट्वेल्थ है मत्स्य। मत्स्य साम्राज्य का कैपिटल था विराटनगर और प्रेजेंट टाइम का जयपुर। थर्टीन है आश्मक। आश्मक का कैपिटल था पोट्टन या पोतिल, जिसका प्रेजेंट टाइम में गोदावरी वैली से आप को रिलेट कर सकते हैं प्रेजेंट टाइम का। अवंती में अवंती का कैपिटल था उज्जैन, नॉर्थ वाले एरिया का कैपिटल था उज्जैन और साउथ का एरिया का कैपिटल था माहिष्मती, जिसपे बाहुबली मूवी बना हुआ है। मालवा रीजन, आज के टाइम का मालवा रीजन आज से आपको रिलेट कर सकते हैं। और फिफ्टींथ जो Mahajanpadas रहा वो था गांधार, जिसका कैपिटल है तक्षशिला, पेशावर एंड रावलपिंडी, यानी कि जो आज के टाइम का पाकिस्तान में का पेशावर है और रावलपिंडी वाला एरिया है वो उस टाइम में क्या था? गांधार था। गांधार का कैपिटल रहा Takshashila. Sixteen and last Mahajanpadas Kamboj. Kamboj आज के टाइम का हमारे रायपुर, जैसे छत्तीसगढ़ में का कैपिटल है, उसे हाटक के नाम से भी जाना जाता था। तो ये रहा टोटल Mahajanpadas के बारे में। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बुद्धिज़्म एंड जैनिज़्म के बारे में, उसके बाद मौर्यन एम्पायर के बारे में डिस्कस करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. Please like, subscribe and share करें।